Hello everyone, welcome again learn with dritiman. बच्चों, हम बात कर रहे थे Class-10 का चैप्टर नंबर 13 ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के बारे में, और ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में हमने बात की थी अभी तक रोडवेज के बारे में, फिर बात की वाटरवेज के बारे में, और अब हम बात कर रहे हैं एयरवेज के बारे में। और इसी वीडियो में हम बात करेंगे पाइपलाइंस के बारे में भी, जो कि हमारे परिवहन सिस्टम का काफ़ी अहम हिस्सा है। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। भारत में वायुयान का प्रारंभ कब हुआ? भारत में वायुयान का प्रारंभ कब हुआ था? तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, 1911 ईस्वी में हुआ था। इलाहाबाद से नैनी के मध्य चलाई गई थी और 10 किलोमीटर की इसमें मात्र रेंज थी। 1911 ईस्वी में इलाहाबाद से नैनी के मध्य, और इसके बीच में दूरी मात्र 10 किलोमीटर थी। ठीक है, भारत में वायुयान 1911 ईस्वी में चलाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडियन एयरलाइंस में सम्मिलित 1947 में कौन सी चार कंपनी वायु परिवहन हेतु बनाई गई थी? जब इंडियन एयरलाइंस का जब हम इतिहास पढ़ते हैं तो 1947 में चार कंपनियां बनाई गई थी वायु परिवहन के अंतर्गत। तो कौन-कौन सी थी वो? तो ये आपके थी Indian National Airways, Tata Sons Limited, Air Services of India और डकन एयरवेज। चार कंपनियां कौन-कौन सी थी? इंडियन नेशनल एयरवेज, दूसरी थी टाटा सन्स लिमिटेड, और तीसरी एयर सर्विसेज ऑफ इंडिया, और चौथी Deccan Airways. Okay, next question, Indian Airlines में सम्मिलित 1951 में कौन सी चार नई कंपनियां बनाई गई? इंडियन एयरलाइंस में सम्मिलित 1947 में देखा आपने चार कंपनियां बनी, फिर 1951 में फिर बनी। तो 1951 में जो चार कंपनियां थी वो कौन-कौन सी थी? Bharat Airways, Himalayan Aviation Limited, Airways India और कलिंगा एयरलाइंस। ये चारों कंपनियां 1951 में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडियन एयरलाइंस का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? ये क्वेश्चन आपके REET के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडियन एयरलाइंस का जो राष्ट्रीयकरण हुआ था या नेशनलाइजेशन हुआ था वो कब हुआ था? 1953 में हुआ था। और ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। ठीक है, 1953 में इसका नेशनलाइजेशन यानी राष्ट्रीयकरण हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडियन एयरलाइंस का राष्ट्रीयकरण करके कौन से दो निगम स्थापित किए गए? इंडियन एयरलाइंस का जब राष्ट्रीयकरण हुआ, नेशनलाइजेशन हुआ, तो दो निगम स्थापित किए गए। वो कौन से थे? तो आपके दो निगम थे, एयर इंडिया लिमिटेड और दूसरा था Indian Airlines. Okay, Air India Limited और इंडिया एयरलाइंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, विदेशी विमान सेवा प्रदान करने वाली एयर इंडिया की स्थापना कब की गई? विदेशी विमान सेवा प्रदान करने वाली जो एयर इंडिया है उसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये आपकी 1947 में ही कर दी गई थी इसकी स्थापना। विदेशी विमान सेवा प्रदान करने वाली जो एयर इंडिया कंपनी थी उसकी स्थापना 1947 में ही हो चुकी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एयर इंडिया द्वारा पहली वायु सेवा कब प्रारंभ की गई? एयर इंडिया द्वारा पहली वायु सेवा कब प्रारंभ की गई, ये भी पूछ लिया जाता है, कौन से देश के लिए प्रारंभ की गई। तो 8 जून 1948 में, यानी हमारे देश की स्वतंत्रता के एक साल बाद ही 8 जून 1948 में एयर इंडिया इंटरनेशनल वायुयान द्वारा कांगो से जेनेवा होते हुए लंदन तक ये फ्लाइट स्टार्ट की गई थी। 8 जून 1948 में एयर इंडिया इंटरनेशनल वायुयान द्वारा कांगो से जेनेवा होते हुए लंदन तक के लिए फ्लाइट स्टार्ट की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, घरेलू वायु परिवहन उपलब्ध कराने वाली सबसे बड़ी वायुयान कंपनी कौन सी है? हमारे देश के बारे में जब हम रहते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि जब घरेलू वायुयान परिवहन यानी हमारे देश के अंदर ही जब वायु परिवहन की बात आती है तो उसमें सबसे बड़ी वायुयान कंपनी कौन सी है, तो वो आपकी है इंडियन एयरलाइंस, जो जिसका मुख्यालय कहाँ पे है, हेड ऑफिस कहाँ है, दिल्ली में। इंडियन एयरलाइंस है जिसका हेड ऑफिस दिल्ली में है और ये हमारी घरेलू वायु परिवहन उपलब्ध कराने वाली सबसे बड़ी वायुयान कंपनी भी है। Next question, National Aviation Company of India Limited NACIL, इसकी आपसे फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, तो आपको याद रखना है। National Aviation Company of India Limited की गठन कब किया हुआ, गठन कब किया गया था इसका? 24 अगस्त 2007 में इसका गठन किया गया था। और कैसे किया गया था? इंडियन एयरलाइंस जो है और एयर इंडिया, इन दोनों को विलय करके इस कंपनी को बनाया गया था। National Aviation Company of India Limited जो थी वो इंडियन एयरलाइंस और एयर इंडिया के विलय से बनी थी 24 अगस्त 2007। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण का गठन कब किया गया? भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण का गठन कब किया गया था? तो ये आपका 1 अप्रैल उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में किया गया था। हवाई अड्डों व नागरिक टर्मिनलों का प्रबंधन का इसका मुख्य कार्य है। इसका मेन वर्क क्या है? हवाई अड्डे जो भी हैं उनका और जो नागरिक टर्मिनल्स हैं उन सबका प्रबंधन यानी एडमिनिस्ट्रेशन ये देखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा कितनी विमानपत्तनों का प्रबंधन किया जाता है? एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा कितने विमानपत्तनों का प्रबंधन किया जाता है? तो ये 126 विमानपत्तन है जिनका इसके द्वारा प्रबंधन किया जाता है। सुरक्षित, सक्षम वायु यातायात और वैज्ञानिक संचार सेवाएं हेतु ये उत्तरदायी होता है। इसका मुख्य काम क्या है? सुरक्षित आपकी यात्रा हो, सक्षम वायु यातायात आपको उपलब्ध हो सके, वैज्ञानिक संचार सेवाएं उपलब्ध हो सकें, इस चीज के लिए ये उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, दुर्गम स्थानों तक सेवा प्रदाता पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? जो पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड है ये एक ऐसी कंपनी है जो दुर्गम स्थानों तक अपनी सेवाएं प्रोवाइड कराती है, जहां पर सामान्य तौर पर नहीं पहुंचा जा सकता वहां पर ये कंपनियां पहुंचाने में हमें मदद करती है। तो दुर्गम, ये दुर्गम स्थानों तक सेवा प्रदाता कंपनी कौन सी हवाई कंपनी है? तो हमें पता है पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड है। और ये जो स्थापित हुई थी कब हुई थी? तो ये आपके उन्नीस सौ पिचासी में स्थापित हुई थी। ये काफी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हमारे पास जो भारत के जो मुख्य अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं वहाँ की लिस्ट दे रखी है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इनके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए, इसको एक बार देख लीजिएगा। और जो इम्पोर्टेंट है हमें उसके बारे में थोड़ी सी बात और करेंगे। लेकिन जैसे छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है आपका, कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है आपका, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, इन लोगों के बारे में कम से कम इतना तो पता होना चाहिए कि ये कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो इसको आप देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, पाइपलाइन के बारे में हम बात कर रहे हैं तो पाइपलाइन परिवहन किन पदार्थों के परिवहन हेतु सहज साधन है। पाइपलाइन जो परिवहन होता है इसमें क्या है कि पाइपलाइंस डाल दी जाती हैं तो इनिशियली ये काफ़ी कॉस्टली होती हैं, मैंने स्टार्टिंग जब हम करते हैं तो पाइपलाइन डालने में बहुत पैसा लगता है, लेकिन बाद में इसमें जो परिवहन का जो साधन है, चीज़ों को ट्रांसपोर्टेशन जो सिस्टम होता है बहुत सस्ता हो जाता है, क्योंकि पाइप से किसी चीज़ को इधर से उधर पहुंचाना काफ़ी अच्छा ईजी हो जाता है, ठीक है। तो कौन कौन से पदार्थ इसके द्वारा सामान्य तौर पर परिवहन हेतु यूज किए जा सकते हैं? तो देखिए जल है आपका, जो वाटर है वो इधर से उधर किया जा सकता है, खनिज तेल है वो पाइपलाइंस के द्वारा इधर से उधर किया जा सकता है। हमारे यहाँ पे प्राकृतिक गैस के लिए पाइपलाइंस काफ़ी डली हुई हैं, कच्चे तेल के लिए और प्राकृतिक गैस के लिए ही मोस्टली डली हुई हैं, तो ये इस काम के लिए भी आता है। और इसमें द्रवीकृत कोयला और लोहा जैसी चीज़ों को, द्रवीकृत का मतलब इनको लिक्विड फॉर्म में यानी तरल अवस्था में लाकर और फिर इनको ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है, तो ये भी यहाँ पे ट्रांसपोर्ट किए जा सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इनसे क्या-क्या परिवहन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोटा राजस्थान से कच्चे तेल हेतु पाइपलाइन कहाँ कहाँ से निकलती है? कोटा राजस्थान से कच्चे तेल हेतु पाइपलाइन जो आती है वो कहाँ कहाँ से निकलती है? तो ये आपकी सलाया, कोयली, मथुरा, पानीपत और जालंधर से निकलती है। सलाया, कोयली, मथुरा, पानीपत और जालंधर से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, असम के तेल क्षेत्रों से, असम के जो ऊपरी तेल क्षेत्र हैं उनकी बात यहाँ की जा रही है। तो इसमें जो असम के जो तेल क्षेत्र की जो पाइपलाइन है, देखो मैं इसमें कुछ समझा देता हूँ आपको। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डीपली नहीं आते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत आपको जानकारी होनी चाहिए। असम का जो तेल क्षेत्र है इसका एक्चुअल में क्या है कि जो पाइपलाइंस हैं उनका डेली डेवलपमेंट होता है, वो अलग अलग फेज में और बढ़ती चली जा रही हैं और रेगुलर बढ़ेंगी डेफिनेटली, है ना। तो असम जो हम अब बुक्स में पढ़ रहे हैं उससे काफ़ी आगे उसकी प्रोग्रेस हो चुकी है। जब असम की तेल क्षेत्र की हम गुवाहाटी से सिलीगुड़ी पढ़ रहे हैं हमारी RBSE की बुक में, जबकि वो फोर्थ फेज में जा चुकी है और ये केवल फर्स्ट फेज का मैटर है, ठीक है। लेकिन आ, हमें RBSE की बुक से ही देखना है, हमें ज़्यादा नहीं देखना है। तो असम के तेल क्षेत्रों से गुवाहाटी से सिलीगुड़ी जो इसकी मेन लाइन है इसकी, ठीक है, ये गुवाहाटी बरौनी व इलाहाबाद के रास्ते कानपुर तक जाने वाली पाइपलाइन है जो कितनी शाखाओं में विभक्त की गई है। ये जो नई फ़ेज़ जो बनी है उसके हिसाब से इसको कितनी शाखाओं में वर्गीकृत किया गया है, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी हमें इसको एक बार देखना चाहिए, इसलिए मैंने इसको डाल दिया है इसमें। देख लीजिए आप, दो शाखाएँ इसकी, बरौनी से राजवंत तक है और दूसरी राजवंत से मौरीग्राम तक है। ठीक है, दो शाखा कौन कौन सी हैं? बरौनी से राजवंत तक और राजवंत से मौरीग्राम तक। लेकिन जब असम के तेल क्षेत्रों से संबंधित, देखिए ये जो पाइपलाइन है वो तेल से संबंधित है। दूसरी बात, गुवाहाटी से सिलीगुड़ी जो है इसकी मेन लाइन है, तो ये कम से कम आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। अनंत अंता विद्युत संयंत्र, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, काफी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इसमें से काफी ज्यादा संभावना है आने की। अंता विद्युत संयंत्र व सवाई माधोपुर राजस्थान में है ये, तो को गैस आपूर्ति की जाती है पाइपलाइन के द्वारा, तो किस गैस पाइपलाइन के द्वारा ये किया जाता है वो इसमें पूछा गया है। तो अंता विद्युत संयंत्र व सवाई माधोपुर राजस्थान को गैस आपूर्ति किस गैस पाइपलाइन द्वारा की जाती है, तो आप इसका नाम बताएँ। ये है हजीरा से बीजापुर होते हुए जगदीशपुर तक जाने वाली पाइपलाइन है और इसको शॉर्ट में बोलते हैं एच बी जे। एच यानी हजीरा, बी यानी बीजापुर और जग, जे यानी जगदीशपुर। ठीक है, हजीरा जो गुजरात से है, बीजापुर और जगदीशपुर यूपी में है तक जाने वाली जो पाइपलाइन है, जो गेल जो है आपकी कंपनी, उसके द्वारा ये बिछाई गई है। तो आपने देखा अंता विद्युत संयंत्र व सवाई माधोपुर राजस्थान को गैस आपूर्ति जो की जाती है गेल के द्वारा की जाती है और हजीरा, बीजापुर और जगदीशपुर तक जाने वाली ये पाइपलाइन है जिसको एच बी जे गैस शॉर्ट में कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जामनगर जो गुजरात में है, जामनगर गुजरात से लोनी जो यूपी के अंदर है जाने वाली पाइपलाइन किन राज्यों से गुजरती है? जामनगर से लोनी जाने वाली जो पाइपलाइन है वो किन राज्यों से गुजरती है? तो राज्य आपको पता होना चाहिए, गुजरात, राजस्थान, राजस्थान में अजमेर और जयपुर के अंदर ही काफी इंपॉर्टेंस रखती है। तीसरा है हरियाणा और चौथा दिल्ली और उत्तर प्रदेश पांचवा। ठीक है, गुजरात से लेकर ये कहाँ जाती है? गुजरात से यूपी के अंदर जाती है। तो गुजरात आपका फर्स्ट स्टेट हो गया, यूपी आपका लास्ट हो गया और बीच में राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली से होकर ये निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, सलाया से जालंधर तक जाने वाली कच्चा तेल आपूर्ति करने वाली पाइपलाइन राजस्थान के किस जिले से संबद्ध है? सलाया से जालंधर तक जाने वाली कच्चा तेल आपूर्ति करने वाली पाइपलाइन राजस्थान के किस जिले से संबद्ध है? तो कोटा। ये क्वेश्चन मैं आपसे पहले भी पूछ चुका हूँ, लेकिन घुमाकर दूसरे तरीके से पूछा गया था यही क्वेश्चन। तो सलाया से जालंधर तक जाने वाली कच्चा तेल आपूर्ति करने वाली पाइपलाइन राजस्थान के किस जिले से संबंध है? तो ये कोटा से संबंध है। तो ये पाइपलाइन भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंस रखती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, दोबारी से उदयपुर जाने वाली, आपको क्या है reet का जब आपको पेपर देना है तो राजस्थान से संबंधित जितनी भी पाइपलाइन है वो आपको याद होनी ही चाहिए, कम से कम उसके बारे में थोड़ी जानकारी होनी ही चाहिए। ये जो है आपके टेंथ लेवल तक ये नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ये देखना है। दोबारी से उदयपुर जाने वाली जो पाइपलाइन है वो किस पदार्थ के परिवहन से संबंध है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। और क्योंकि हमारे यहाँ पर वो चीज खनिज भी काफी ज्यादा मात्रा में मिलता है, सीसा और जस्ता, तो सीसा और जस्ता के परिवहन से संबंध है ये। दोबारी से उदयपुर जाने वाली पाइपलाइन सीसा और जस्ता के परिवहन से संबद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, मंगला जो कवास बाड़मेर से है, सलाया भोगत जामनगर जाने वाली जो पाइपलाइन है, पाइपलाइन की राजस्थान में कितनी लंबाई है? राजस्थान के अंदर ये जो पाइपलाइन निकल रही है इसमें राजस्थान के अंदर ये कितनी लंबाई में फैली हुई है ये वो हमें देखना है। तो ये आपको पता होना चाहिए एक सौ चौवन किलोमीटर है और इस टोटल पाइपलाइन की लंबाई कितनी है तो वो 670 किलोमीटर है। टोटल लंबाई 670 किलोमीटर, राजस्थान के अंदर इसकी लंबाई एक सौ चौवन किलोमीटर। मंगला से ये सलाया जाती है और ये कहाँ से जा रही है? मंगला से सलाया जा रही है। ओके, तो हमारे राजस्थान में कितनी लंबी है ये? एक सौ चौवन किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारत सरकार द्वारा राजस्थान के किस जिले को मोरी क्रिक को एक चैनल से जोड़कर अंतर्देशीय बंदरगाह का निर्माण की योजना है? ये योजना काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे राजस्थान के एक डिस्ट्रिक्ट को जोड़ती है। तो भारत सरकार द्वारा राजस्थान के किस जिले को मौरी क्रिक को एक चैनल से जोड़कर अंतर्देशीय बंदरगाह बनाने का निर्माण की योजना बनाई गई है? तो ये कौन सा है? ये आपका जालौर है, जहां से इसको कनेक्ट किया जाने की बात की गई है, अंतर्देशीय बंदरगाह यहाँ बनाने की बात की गई है। ठीक है, तो इसी के साथ बच्चों ये वीडियो होता है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।